दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि flight ticket kaise book kare. वैसे तो flight ticket book करने के लिए तो कई सारे एप्लीकेशन है, लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जिससे कि आप यहां पर सस्ते सस्ता flight ticket book कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी दूंगा कि आपने mobile फोन से ऑनलाइन ही flight ticket kaise book kare. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वैसे तो flight ticket book करने के लिए तो कई सारे एप्लीकेशन है, लेकिन मैं आपको इस वीडियो में जानकारी दूंगा कि ixigo app से flight ticket kaise book kare. इसके लिए आप प्ले स्टोर से ixigo app करके इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेंगे, ओपन करेंगे। के सामने ixigo एप्लीकेशन का कुछ इस टाइप का यूजर इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। इस ऐप से आप train ticket, flight ticket, bus ticket, hotel ticket book कर सकते हैं। ऊपर ही आपको फ्लाइट का ऑप्शन दिख जाएगा। आप सिंपल सा फ्लाइट के ऑप्शन पर आप जाएंगे। ऊपर आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, पहला है वन वे, दूसरा है राउंड ट्रिप। अगर आप डायरेक्ट फ्लाइट चाहते हैं तो आप वन वे सेलेक्ट करेंगे, अगर आप राउंड करके यहाँ पर फ्लाइट चाहते हैं तो आपको यहाँ पर राउंड ट्रिप सेलेक्ट करना है। तो चलिए हम यहाँ पे वन वे सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको फ्रॉम का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पर आपको टू का ऑप्शन दिखाई देगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर फ्रॉम के ऑप्शन पर जाना है। यहाँ पर आपको सिटी नेम या फिर आपको एयरपोर्ट का नेम टाइप करना है जहाँ से आप यहाँ पे flight ticket book करना चाहते हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पर लखनऊ से नई दिल्ली का flight ticket book करना चाहता हूँ तो आपको यहाँ पर सिंपल सा स्पेलिंग टाइप कर देनी है। टाइप करके ऊपर ही यहाँ पर आपके यहाँ पर एयरपोर्ट की लिस्ट आ जाएगी। आपको सिंपल सा अपना एयरपोर्ट सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आप टू के ऑप्शन पर जाएंगे। तो कहाँ तक आप दोस्तों flight ticket book करना चाहते हो, जैसे कि मैं यहाँ पर नई दिल्ली तक यहाँ पर flight ticket book करना चाहता हूँ तो आपको यहाँ पर अपना एयरपोर्ट सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर लखनऊ से नई दिल्ली तक यहाँ पर flight ticket book करना चाहता हूँ, तो जहाँ से आप जहाँ तक का flight ticket book करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर फ्रॉम टू आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है कैलेंडर का, आपको यहाँ पर डेट के ऑप्शन पर जाना है। तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करनी है डेट, किस डेट को आप flight ticket book करना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपको अमाउंट भी देखने को मिल जाएगा, किस डेट का कितना का यहाँ पर फ्लाइट अमाउंट है, तो यहाँ पर आपको मिनिमम अमाउंट भी देखने को मिल जाएगा। जैसे कि मैं बुक करना चाहता हूँ 18 अप्रैल का, चलिए हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे 18 अप्रैल। तो आपने हिसाब से यहाँ पर कोई भी डेट सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई देगा ट्रेवल का, आप यहाँ पर ट्रेवल के ऑप्शन पर जाएंगे। यहाँ पर आप डिटेल्स देंगे ट्रेवलर्स एंड क्लास। अगर आपकी उम्र 12 साल से ज़्यादा है तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। अगर आप एक पर्सन का flight ticket book करें तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे एडल्ट्स वन, नहीं तो आप 2 3 4 5 अपने हिसाब से जितने पर्सन का आप flight ticket book करें तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके साथ कोई बच्चा है जिस बच्चे की उम्र 2 साल से 12 साल के बीच में, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर बच्चे की फ़्लाइट के पैसे भी आपको देने पड़ेंगे, यहाँ पर आपको ticket भी मिलता है, सीट भी मिलती है। इसके बाद यहाँ पर आपको इन्फेंट्स का ऑप्शन मिलता है, जिस बच्चे की उम्र 0 से 2 साल के बीच में, तो यहाँ पर आप सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर नहीं तो आपको यहाँ पर flight ticket का आपको यहाँ पर पैसे देने पड़ेंगे, नहीं तो आपको यहाँ पर सीट मिलेगी अगर बच्चे की उम्र 0 से 2 साल के बीच में है। यहाँ पर भी आप क्लास भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको 3 क्लास के ऑप्शन मिलते हैं, इकॉनमी, प्रीमियम इकॉनमी, बिजनेस। तो यहाँ पर सबसे सस्ता आपको इकॉनमी पड़ेगा, उससे महंगा आपको प्रीमियम इकॉनमी और सबसे महंगा आपको बिजनेस इकॉनमी पड़ेगा। तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको सिंपल सा सर्च फ़्लाइट पे क्लिक कर देना है। सर्च फ़्लाइट करते ही आपके दोनों एयरपोर्ट के बीच में उस डेट को जितनी भी फ़्लाइट उड़ेंगी उन सभी फ़्लाइट की यहाँ पर आपको लिस्ट देखने को मिल जाएगी। अगर आप डेट आगे पीछे करना चाहें तो यहाँ से भी आप डेट आगे पीछे कर सकते हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पर लखनऊ से नई दिल्ली की यहाँ पर फ़्लाइट लेना चाहता हूँ तो यहाँ पर आपको सभी लिस्ट देखने को मिल जाएगी फ़्लाइट्स की, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको अपने हिसाब से टाइम सूटेबल के हिसाब से आपको यहाँ पर चेक कर लेना है कि किस फ़्लाइट में आपको यहाँ पर ticket book करना है। यहाँ पर आपको फ़्लाइट की पूरी डिटेल्स देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपके एयरपोर्ट पे कितने बजे पहुँचेगी, कितने बजे आपको पहुँचाएगी, कितने घंटे का सफ़र है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। नॉन स्टॉप फ़्लाइट है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपको यहाँ पर पूरी डिटेल्स देखने को मिल जाएगी। जिस भी फ्लाइट की आप यहाँ पर पूरी डिटेल्स देखना चाहते हैं, यहाँ पर आपको फ्लाइट की पूरी डिटेल्स देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपको फ्लाइट नंबर भी देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर ये फ्लाइट है इंडिगो की six E five zero eight two इसका नंबर है। जैसे कि मैं यहाँ पर एयर इंडिया एक्सप्रेस में यहाँ पर flight ticket book करना चाहता हूँ, ये हमारे लिए टाइम सूटेबल भी है, तो आपको सिंपल सा उस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब आप रिव्यू के पेज पर आ जाएंगे। एक बार आपको यहाँ पर फ्लाइट डिटेल्स रिव्यू कर लेनी, आप यहाँ पर डेट और टाइमिंग आपको यहाँ पर फ्लाइट की चेक कर लेनी है। आप अपने साथ कितना केजी वेट कैरी कर सकते हैं यहाँ पर आपको डिटेल्स देखने को मिल जाएगी। आपने साथ यहाँ पर 15 केजी का कैरी बैग आप यहाँ पर ले जा सकते हैं वन पर्सन का, और 7 केजी का आप यहाँ पर अपने अपने साथ एक बैग कैरी कर सकते हैं जिसको आप केबिन तक ले जा सकते हैं। यहाँ पर आपको डिटेल्स देखने को मिल जाएगी। नीचे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर आपको फ्री कैंसिलेशन के दो आपको ऑप्शन दिखाए गए हैं। पहला है फ्री कैंसिलेशन विद एश्योर्ड, दूसरा है free cancellation plus rescheduling with assured flex. तो यहाँ पर आपको चार सौ उनसठ रुपये पर पैसेंजर का आपको एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा। अगर आप फ्री कैंसिलेशन लेना चाहें तो आपको यहाँ पर ऐड कर देना है, तो यहाँ पर आपका फ्री कैंसिलेशन ऐड हो जाएगा। अप्रोक्स आपको कितना रिफंड किया जाएगा यहाँ पर आपको पूरी डिटेल्स देखने को मिल जाएगी। दूसरा आपका यहाँ पर चार सौ उनसठ रुपये अगर आप ये वाला ऑप्शन अगर लेना चाहे फ्री कैंसिलेशन प्रे रिशेड्यूल का, तो ये भी आप यहाँ पर ले सकते हैं, जिसमें आप यहाँ पर अपनी डेट चेंज कर सकते हैं फ्लाइट की, एयरलाइंस भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, टाइमिंग में भी आप यहाँ पर रीशेड्यूल कर सकते हैं। तो आपको आप अपने हिसाब से अगर आप सिलेक्ट करना चाहें तो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पर चार सौ उनसठ रुपये का यहाँ पर ये वाला ऑप्शन लेना चाहता हूँ, आपको यहाँ पर सिंपल सा ऐड कर देना है। अगर आपके यहाँ पर फ्लाइट यहाँ पर कंफर्म नहीं है, अगर आपकी यहाँ पर जर्नी कंफर्म नहीं, तो आपको यहाँ पर फ्री कैंसिलेशन ऑप्शन ले लेना है। यहाँ पर आपका कूपन कोड यहाँ पर ऑटो यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा। जैसे कि हमारा यहाँ पर तीन सौ पाँच रुपये का ऑफ यहाँ पर कूपन कोड यहाँ पर ऑटो अप्लाई हो चुका है। इसके बाद और भी आपका यहाँ पर कूपन कोड यहाँ पर दिखाए गए, आपने हिसाब से अगर अप्लाई करना चाहें तो आप यहाँ पर जिसके लिए एलिजिबल है आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपके पास ixigo का एयू क्रेडिट कार्ड है तो जिसमें आपको तीन सौ अट्ठावन रुपये आपको यहाँ पर डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आप लेना चाहें तो यहाँ पर आप अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको फेयर समरी भी देखने को मिल जाएगी, पूरी डिटेल्स देखने को मिल जाएगी, कितना आपसे टैक्स लिया जा रहा है और आपने यहाँ पर क्या क्या आपको कूपन कोड में आपको क्या क्या ऑफ मिला है वो भी आप यहाँ पर डिटेल देख सकते हैं। जीएसटी डिटेल्स आपको नहीं देनी, ये ऑप्शनल है, आप इसको छोड़ देंगे। अब आप सिंपल सा कंटिन्यू करेंगे।
यहाँ पर आप ट्रेवलर्स की डिटेल्स देंगे। आप यहाँ पर जिनका भी flight ticket book करें आपको यहाँ पर उनकी डिटेल्स देनी है। तो डिटेल्स देने के लिए आपको यहाँ पर एडिट एडल्ट के ऑप्शन पर आपको जाना है। ऊपर आपको यहाँ पर टाइटल सेलेक्ट कर लेना है, मिस्टर मिसेज जो भी आप यहाँ पर टाइटल सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको सेम वैसे ही आपको नेम और डेट ऑफ बर्थ आपको एंटर करनी है, जैसे कि आपकी Aadhaar card, passport, driving licence, आपकी गवर्नमेंट आईडी में। तो यहाँ पर आप first name, middle name enter करेंगे, यहाँ पर आप लास्ट नेम, यहाँ पर आप डेट ऑफ बर्थ, नेशनलिटी आपको यहाँ पर ऐसे इंडिया रहने देना और यहाँ पर आप सेव कर देंगे तो आपके यहाँ पर डिटेल्स सेव हो जाएगी। जैसे कि हमने यहाँ पर ट्रेवल डिटेल्स यहाँ पर हमने पहले से ऐड करके रखी है। अगर आप एक से ज़्यादा और भी यहाँ पर ट्रैवलर डिटेल्स को ऐड करना चाहते हैं तो आपको सिंपल सा फिर से ऐड एडल्ट के ऑप्शन पर जाना है। तो एक से भी ज़्यादा और भी आप यहाँ पर flight ticket book कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आपकी ट्रेवलर्स की डिटेल्स भी आ जाएगी, नीचे आपके यहाँ पर कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी आ जाएगी। यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको एंटर कर देना है, क्योंकि आपकी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर यहाँ पर फ्लाइट का एसएमएस सेंड कर दिया जाएगा और मेल सेंड कर दिया जाएगा। यहाँ पर आपका बिलिंग एड्रेस आ जाएगा, यहाँ पर आपका ऑटो फिल हो जाएगा। नहीं तो आपको यहाँ पर बिलिंग एड्रेस अपना चेंज करना चाहे तो आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। इसके बाद कंटिन्यू। अब आप यहाँ पर सीट का सिलेक्शन करेंगे। अगर आप सीट का सिलेक्शन करना चाहें तो आप यहाँ पर सिलेक्शन कर सकते हैं, नहीं तो अगर आप स्किप करना चाहें तो ऊपर आपको स्किप का ऑप्शन मिल जाता है, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, हमें कोई भी सीट चलेगी। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर बता देना चाहता हूँ, यहाँ पर तीन कैटेगरी आपको यहाँ पर सीट की दिखाई गई है। पहली है फ्री, जो आपको यहाँ पर नीले कलर के आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, वो है फ्री, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर नीले कलर की कुछ सीट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तीसरा, दूसरा आपको यहाँ पर अमाउंट दिखाया गया है 250 से 750, जो आपको यहाँ पर पीले कलर की आपको यहाँ पर दिखाई गई सीटें, जिसका आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ सकता है। अगर आपको यहाँ पर सीट का सिलेक्शन करना चाहें तो आप यहाँ पर ये वाला भी सिलेक्शन कर सकते हैं, 250 से 750। और तीसरा आपका ऑप्शन मिल जाता है 850 से 1450। तो यहाँ पर जो सीट का साइज है कुछ बड़ा हो जाता है, एक्सेल हो जाता है। यहाँ पर आपको रेड कलर का दिखाया गया। तो यहाँ पर अगर अपने हिसाब से यहाँ पर अगर आप सिलेक्ट करना चाहें तो आप सिलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको स्किप करना चाहें तो हम यहाँ पर स्किप कर देंगे। हमें कोई भी सीट चलेगी, ये यहाँ पर फालतू की यहाँ पर सीट सिलेक्शन है, चलिए हम इसको स्किप कर देंगे। आपको सिंपल सा स्किप एंड कंटिन्यू कर देना है। इसके बाद अब आपको यहाँ पर मील सिलेक्शन का भी आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाएगा। अगर आप यहाँ पर अपने टिकट के साथ यहाँ पर मील को ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। अगर आप स्किप करना चाहें तो आप मील को भी यहाँ पर खाने को भी स्किप कर सकते हैं। अब आपको स्किप के बाद आपको कंटिन्यू टू पे के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर पेमेंट करना है। ऊपर आपको टोटल अमाउंट देखने को मिल जाएगा कन्वीनियंस फीस के साथ आपसे कितनी कन्वीनियंस फीस ली जाएगी, टोटल आपको कितना पे करना पड़ेगा वो भी आपको यहाँ पर डिटेल देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपको कई सारे पेमेंट के ऑप्शन मिल जाते हैं। आप फ़ोन पे, paytm से भी पेमेंट कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हैं, वॉलेट, नेट बैंकिंग से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो जिससे भी आप पेमेंट करना चाहें आपको सिंपल सा उस पेमेंट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको सिंपल सा पे कर देना है और आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं।
और आपके यहाँ पर flight ticket booking successfully हो जाएगी, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ऊपर आपको बुकिंग आईडी देखने को मिल जाएगी, स्टेटस कंफर्म। अगर आप इस ticket को शेयर करना चाहें तो आप यहाँ से शेयर भी कर सकते हैं। अगर आप इस ticket को डाउनलोड करना चाहें तो यहाँ से आप इस ticket को डाउनलोड भी कर सकते हैं और प्रिंट निकाल के अपने पास रख सकते हैं। नहीं तो आपकी ईमेल आईडी पे ticket का मेल सेंड कर दिया जाता है, आप उस मेल को दिखा के यहाँ पर फ़्लाइट ले सकते हैं। यहाँ से आप इनवाइस को भी डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ से आप ticket को मॉडिफाइड भी कर सकते हैं और आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। अगर आप flight ticket कैंसिल करना चाहें तो आप यहाँ से कैंसिल भी कर सकते हैं, यहाँ से आप फ़्लाइट को रीशेड्यूल भी कर सकते हैं। और आपकी ईमेल आईडी पे भी flight ticket का मेल सेंड कर दिया जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। हमारे पास ticket का मेल आ चुका है, यहाँ पर आपको फ़्लाइट नंबर देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आपको पीएनआर नंबर भी देखने को मिल जाएगा। अगर आप इस ticket को डाउनलोड करना चाहें तो आप यहाँ से भी इस ticket को डाउनलोड कर सकते हैं। आप डाउनलोड के ऑप्शन पर जाएंगे और आपका यहाँ पर ticket डाउनलोड हो जाएगा। आप इसको ticket को डाउनलोड भी कुछ इस तरीके से कर सकते हैं। अगर आप इस ticket को प्रिंट निकालना चाहें तो ऊपर आपको थ्री लाइन के ऑप्शन मिल जाता है, आप थ्री लाइन के ऑप्शन पर जाएंगे तो प्रिंटर के माध्यम से अगर आप इसको प्रिंट निकालना चाहें तो आप यहाँ पर प्रिंट भी निकाल सकते हैं। नहीं तो आप इस flight ticket को दिखा के आप यहाँ पर ट्रेवल कर सकते हैं, आपको प्रिंट निकालने की जरूरत नहीं है। आपके व्हाट्सएप नंबर पे भी फ़्लाइट डिटेल सेंड कर दी जाएगी, जिसमें आपको पीएनआर नंबर, फ़्लाइट नंबर देखने को मिल जाएगा। आपको एयरपोर्ट पे किस टर्मिनल पे जाना है वो भी आपको डिटेल्स देखने को मिल जाएगी, जैसे कि हमारा लखनऊ में टर्मिनल टू, आपका यहाँ पर कोई दूसरा भी हो सकता है। तो जैसे कि हमारा दिल्ली में यहाँ पर अराइवल टाइम है, यहाँ पर टर्मिनल थ्री में, और यहाँ पर आपको डेट और टाइम देखने को मिल जाएगा। अगर आप इस ticket को डाउनलोड करना चाहें तो आप यहाँ से इस ticket को डाउनलोड भी कर सकते हैं। आप अपनी ixigo एप्लीकेशन पर बुकिंग डिटेल देखने के लिए आप नीचे प्रोफाइल के ऑप्शन पर जाएंगे, ऊपर आपको ऑप्शन मिल जाएगा माई बुकिंग का, आप माई बुकिंग के ऑप्शन पर जाएंगे। इसके बाद आप फ्लाइट के ऑप्शन पर जाएंगे। इसके बाद आपको सिंपल सा इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आप अपनी फ़्लाइट की बुकिंग देख सकते हैं। ऐसे दोस्तों आप ixigo एप्लीकेशन से flight ticket booking कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो को लेकर कोई क्वेश्चन करना है तो आप मेरे कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।